Hello students, good evening to all of you. आप सभी the bio and civil junctions पर मैं आमिर सिद्दीकी हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। कैसे हैं दोस्त आप? उम्मीद करता हूं कि अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की पढ़ाई लिखाई का कार्य बेहतरीन तरीके से चल रहा होगा। किसी तरीके की समस्या का सामना नहीं करना पड़ रहा होगा। आप सभी लोगों का रिवीजन का कार्य भी बेहतरीन तरीके से चल रहा होगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, आज सैटरडे है और हम सभी लोग सैटरडे की क्लास में जो मंडे टू फ्राइडे बैच में पढ़े होते हैं उसका प्रैक्टिस सेशन करते हैं। इस प्रैक्टिस सेशन के माध्यम से ओल्ड बैच के लोगों का, माइंड मैप बैच के लोगों का, गोल्ड बैच के लोगों का, एग्जाम ओरिएंटेड बैच के लोगों का रिवीजन का कार्य चलता है, जबकि टारगेट 24 फर्स्ट बैच और टारगेट 24 सेकंड बैच के लोगों का ये एक प्रैक्टिस सेशन होता है जो टॉपिक वाइज होता है। इस प्रैक्टिस सेशन के माध्यम से हम सभी लोग अपना एनालिसिस करते हैं कि हमारी प्रिपरेशन कहां तक है। आज के सेशन में हम सभी लोग बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जिसमें हम सभी लोग प्रश्न देखेंगे। रिक्सिया से संबंधित कुछ प्रश्न होंगे, पाइला से संबंधित कुछ प्रश्न होंगे और यूनियो से संबंधित कुछ प्रश्न होंगे। इस प्रैक्टिस सेशन से आपको अंदाजा लग सकता है कि आज हम लोग प्रैक्टिस करने वाले हैं ब्रायोफाइट्स के रिक्सिया जीनस की, और साथ में हम लोग प्रैक्टिस करने वाले हैं पाइला और यूनियो की, जो मोलस्का फाइलम को बिलोंग करता है, और इससे संबंधित प्रश्नों को हम सभी लोग देखेंगे। रिक्सिया इंपॉर्टेंट जीनस है ब्रायोफाइटा का, जो हमारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों ने बेहतरीन तरीके से रिवीजन का कार्य किया होगा और प्रश्नों के माध्यम से एनालिसिस करेंगे कि आप सभी लोगों की प्रिपरेशन कैसे चल रही है। तो दोस्तों, आज के सेशन में पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, उम्मीद करते हैं सभी लोग रेडी होंगे। पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, फिलिंग द ब्लैंक्स का प्रश्न है, जिसमें रिक्सिया से संबंधित प्रश्न देखने को मिल सकते हैं, मार्केंशिया से संबंधित प्रश्न को देखने को मिल सकते हैं। सबसे पहला प्रश्न आपको देखने को मिला है मार्केंशिया से संबंधित। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग बेहतरीन तरीके से इसका आंसर करेंगे। पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, इन मार्केंशिया, मार्केंशिया में अगर हम बात करें specialised branches bearing male and female sex organ, मतलब जो मार्केंशिया होता है, मार्केंशिया के केस में आप सभी लोगों को पता है कि आप जब मार्केंशिया का स्ट्रक्चर देखते हैं तो आपको याद आता है दिस इज मार्केंशिया। इस मार्केंशिया से फीमेल सेक्स आर्गन का एक स्ट्रक्चर और मेल सेक्स आर्गन का एक स्ट्रक्चर लगा होता है, जिसे हम सभी लोग किस नाम से जानते हैं? तो आप सभी लोगों को बताना है इसे किस नाम से जानते हैं। जो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट का ये ब्रांच होता है जिस पर मेल सेक्स आर्गन लगे होते हैं, उसे हम लोग एंथेरिडियोफोर के नाम से जानते हैं। जो मेल ब्रांच होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? एंथेरिडियोफोर के नाम से जानते हैं। उम्मीद करते हैं आप में से कई लोगों का जवाब आ रहा होगा कि इसे एंथेरिडियोफोर कहते हैं, और जो फीमेल में होता है उसे आर्चीगोनियोफोर कहते हैं, आर्चीगोनियोफोर कहते हैं। थोड़ा सा सेंस लगा करके, पढ़ करके, समझ करके आंसर करना है और उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा और आप में से ज्यादातर लोगों ने करेक्ट आंसर किया होगा। प्राची सिंह जी, संजीव गोस्वामी जी, जी समर शर्मा जी गुड इवनिंग, रोली जी बिल्कुल करेक्ट है, सुमित्रा मुर्मू जी करेक्ट है जी, राजकुमार जी, अतहर अंसारी जी बिल्कुल करेक्ट है, वंदना सिंह जी, दीपक इलाहाबाद जी, संध्या चौधरी जी, कोमल राठी जी, जी रोली जी, उम्मीद करते हैं नेहा मौर्य जी, निकिता गुप्ता जी, समीना शेख जी, वालेकुम अस्सलाम, सभी को गुड इवनिंग जी, शशिकांत जी, जी डिफरेंट थैलस हेट्रोथैलाई होता है और इसका आप सभी लोग बताएंगे कि ये एंथ्रीडियोफोर बियर करता है और ये आर्कीगोनियोफोर बियर करता है। इसी पर इसके मेल सेक्स आर्गन लगे होते हैं। इन रिक्सिया फ्लूटेंस, अगला प्रश्न है, in Riccia fluitans thallus there are no, Riccia fluitans thallus में नहीं होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि रिक्सिया फ्लूटेंस में क्या नहीं होता है, दो चीजों की बात कर रहे हैं, क्या नहीं होता है, तो आप सभी लोग दिमाग दौड़ाएंगे और बताने की कोशिश करेंगे कि रिक्सिया फ्लूटेंस की जब बात करते हैं तो ये अक्वेटिक स्पीसीज है। ये कौन सी स्पीसीज है? अक्वेटिक स्पीसीज है। रिक्सिया की अक्वेटिक स्पीसीज है जिसे रिक्टिया फ्लूसेन, रिक्सिया फ्लूटेंस के नाम से जानते हैं। आप बताएंगे इसमें क्या एब्सेंट होता है, तो लोगों का जवाब आ रहा है नो राइजोइड्स एंड स्केल्स। बहुत अच्छे, कई सारे लोगों का सही जवाब आ रहा है कि इसमें क्या होता है, इसमें राइजोइड्स नहीं होते हैं, इसमें स्केल्स नहीं होते हैं। तो आप सभी का आंसर आएगा नो राइजोइड्स, इसमें राइजोइड्स नहीं होते, नो स्केल्स, और इसमें स्केल्स नहीं होती। जितने लोगों ने जवाब दिया है सभी लोगों का आंसर करेक्ट है। रिक्सिया फ्लूटेंस एक अक्वेटिक स्पीसीज है। आप में से कोई बताएगा कोई दूसरी अक्वेटिक स्पीसीज का नाम? जैसे अक्वेटिक स्पीसीज पहले का नाम रिक्सिया फ्लूटेंस है और दूसरी स्पीसीज बताइए जो अक्वेटिक है। रिक्सिया की और कौन सी दूसरी स्पीसीज है जो अक्वेटिक के नाम से जानी जाती है? अभिमन्यु निषाद जी, जी बताने की कोशिश करिएगा कि कौन सी दूसरी स्पीसीज है।
जी अतहर अंसारी जी का जवाब आ रहा है कि एक है रिएला जी, रिक्सियोकार्पस, हाँ चलेगा जी। सजल पांडे जी खुश रहिए। रिक्सिया फ्लूटेंस के अलावा रिक्सिया नेटन्स, हाँ चलेगा जी। कई सारे आंसर आ गए हैं और वंदना भास्कर जी ने बताया है रिक्सिया एम्बुएंस भी है सर जी, हाँ बिल्कुल सही है, रिक्सिया एबुएंस, रिक्सिया एबुएंस भी आती है इसी में, रिक्सिया एबुएंस ये भी आती है इस, इसी में, रियला, रियलिया ये भी आती है इसी में, रिक्सियोकार्पस ये भी आता है इसी में। तो ये सब क्या है? ये सब एक्वेटिक स्पीसीज हैं। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, after fertilization the disc of archegoniophore in Marchantia undergoes. बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इस पर स्टार लगा लीजिएगा, ध्यान रखिएगा ये आपसे निकलने नहीं चाहिए। ये अच्छा सा क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट है। आफ्टर फर्टिलाइजेशन डिस्क ऑफ आर्चिगोनियोफोर, जो आर्चिगोनियोफोर का डिस्क होता है मार्केंशिया में अंडरगोस, ये अंडरगोस कौन से प्रोसेस को फॉलो करता है? याद रखिएगा इनवर्जन, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये इन्वर्जन करता है, अंडरगोस इन्वर्जन। और उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों को याद रहना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है कि after fertilization disc of archegoniophore in Marchantia undergoes inversion. ये इन्वर्जन शो करता है। जब हम आपको रिक्सिया के बाद मार्केंशिया पढ़ाएंगे तो उसमें इन्वर्जन क्या होता है डिटेल में समझाएंगे। In Marchantia the endothecium ultimately gives rise, endothecium क्या गिव्स राइज करता है? कह रहे हैं कि अगर आपसे पूछा जाए इंडोथीसियम गिव्स राइज, तो आप बताएंगे sir endothecium gives rise spores, ये स्पोर्स देता है एंड इलेटर्स, इससे स्पोर्स और इलेटर्स बनते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा कि in Marchantia endothecium ultimately give rise to spores and elaters. इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, इससे स्पोर्स और इलेटर्स बनते हैं। क्या बनते हैं? महिमा मिश्रा जी प्रणाम, खुश रहिए। इससे स्पोर्स और इलेटर्स बनते हैं। उपासना चौहान जी जी, राजकुमार सिंह जी, संजीव गोस्वामी जी, कुमारी खुशबू जी, हरकेश वर्मा जी, दीपक साहब, स्नेहा केशरवानी जी, कोमल राठी जी, समीना शेख जी, क्या बनता है? राधा वर्मा जी, ये बनता है, स्पोर्स बनते हैं और इलेटर्स बनते हैं। पांचवा क्वेश्चन है, in Marchantia the elater mother cell, In Marchantia the elater mother cell, उसके बाद मियोसिस, तो आप बताएंगे कि ब्रायोफाइट में मियोसिस देखने को नहीं मिलता, तो मार्केंशिया में भी जो इलेटर मदर्स हैं, यहां क्या फिल होगा, यहां फिल होगा does not, does not undergoes, does not undergoes meiosis. यहां पर फिल होगा कि मार्केंशिया में जो इलेटर मदर सेल्स होती हैं वो मियोसिस नहीं करती हैं। आपको पता है ब्रायोफाइटा में क्या होता है, मियोसिस की घटना देखने को नहीं मिलती, इसीलिए जो इसका स्पोरोफाइट होता है वो क्या होता है, डिप्लॉयड होता है। The calyptra protecting the sporogonium of Riccia is in nature, किस नेचर में होता है? The calyptra protecting the sporogonium of Riccia is किस नेचर में होता है? गैमेटोफिटिक नेचर में होता है या स्पोरोफिटिक नेचर में होता है? आपका आंसर आएगा in is gametophytic in nature. किस नेचर में होता है? Gametophytic in nature. तो हेप्लॉयड तो होता ही है, वो सभी लोग जानते हैं, हेप्लॉयड होता है हम सभी लोग जानते हैं, लेकिन ये कैसे नेचर में होता है? ये गैमेटोफिटिक नेचर में होता है जी, ये गैमेटोफिटिक नेचर में होता है। सोनम राजपूत जी गुड इवनिंग, और उम्मीद करते हैं इस तरह से आप सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, गैमेटोफिटिक इन नेचर। कैलिप्ट्रा कैसा होता है? गैमेटोफिटिक इन नेचर में होता है और हेप्लॉयड होता है, आप सभी लोग जानते हैं। The mature sporophyte of Plagiochasma, ये प्लेजियोकाज्मा उसी ऑर्डर का मेंबर है जिसमें रिक्सिया आता है, जिसमें आपका मार्केंशिया आता है, जिसमें आपका मार्केंशिया आता है, उसी में एक जीनस आता है जिसका नाम है प्लेजियोकाज्मा। कह रहे हैं कि mature sporophyte of Plagiochasma has, Plagiochasma में होता है, आप बताएंगे थ्री पार्ट्स, इसके स्पोरोफाइट्स में तीन पार्ट्स होते हैं, थ्री पार्ट्स होता है, वो कौन कौन सा होता है आप बताएंगे? वो होता है फुट, वो होता है सीटा और वो होता है कैप्सूल। तो इसका फिलिंग द ब्लैंक्स कैसे होगा? यहां पर हो जाएगा has three parts which is foot, seta and capsule. जो क्या होता है, जो फुट, सीटा और कैप्सूल के फॉर्म में होता है। किस फॉर्म में होता है? जो फुट, सीटा और कैप्सूल के फॉर्म में होता है। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। यहां से थोड़ा सा कंफ्यूजन रहा होगा, लेकिन एक जीनस अपने दिमाग में और रखिए, प्लेजियोकाज्मा। प्लेजियोकाज्मा भी ये क्या है? ये भी आपका ब्रायोफाइट है। Elaters are in the sporophyte of Plagiochasma.
इलेटर्स आर, इलेटर्स प्रेजेंट होते हैं, इलेटर्स आर प्रेजेंट, यहां पर फिल होगा, elaters are present in the sporophyte of Plagiochasma. Plagiochasma के स्पोरोफाइट में भी इलेटर्स प्रेजेंट होते हैं। माना कि ये दो क्वेश्चन नए टाइप के थे, लेकिन ये आपको कहीं ना कहीं से आपके एग्जामिनेशन में हेल्प करेंगे। प्लेजियोकाज्मा को याद करके रखना है, ये कहीं ना कहीं से आपके एग्जाम में हेल्प कर सकते हैं अगर थोड़ा सा क्वेश्चन इधर से उधर हुआ तो। मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन हैं, काफी अच्छे हैं। देखते हैं आप में से कौन है जो इसका करेक्ट आंसर करता है। The archegoniophore of Marchantia and Plagiochasma is known as, कह रहे हैं कि आर्चिगोनियोफोर जो कि मार्केंशिया में बनता है और प्लेजियोकाज्मा में बनता है, आल्सो नोन एज, आर्चिगोनियोफोर को और किस नाम से जानते हैं? आपसे सवाल है कि आर्चिगोनियोफोर को और किस नाम से जानते हैं, बताने की कोशिश करिएगा। उम्मीद करते हैं कि करेक्ट आंसर आएगा। आर्चिगोनियोफोर को और किस नाम से जानते हैं? और लग रहा है कि सभी लोग गड़बड़ ही हो रहे हैं। ममता सिंह जी बिल्कुल, सभी लोग प्रणाम, खुश रहिए, सभी लोग ए आंसर कर रहे हैं। ओके वंदना सिंह जी क्लियर जी, लगभग सभी लोग आंसर कर रहे हैं, लेकिन इसका सही आंसर है archegoniophore is known as in Marchantia और कार्प और जो है प्लेजियोस्काज्मा, इसे बोलते हैं कार्पोसिफेलम। जब मार्केंशिया पढ़ेंगे तो वहां पर हम आपको सिखाएंगे कि this is called कार्पेरो, कार्पोसिफेलम, इसे कार्पोसिफेलम के नाम से जानते हैं। आर्चिगोनियोफोर को कार्पोसिफेलम के नाम से जानते हैं। सी इसका करेक्ट आंसर है। अच्छा लगा कि अब दोबारा आपसे गलत नहीं होगा। Riccia fluitans and Ricciocarpus natans are, Riccia fluitans और रिक्सिया कार्पस न्यूटन्स आर, ये होते हैं, क्या होते हैं बताने की कोशिश करिएगा। रिक्सिया फ्लूटेंस नाम देखते ही आप समझ गए, रिक्सिया कार्पस नेटन्स, ये दोनों स्पीसीज क्या होती हैं? ये दोनों स्पीसीज अक्वेटिक होती हैं। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा कि सर ये दोनों स्पीसीज क्या होती हैं, ये अक्वेटिक स्पीसीज हैं, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है और सभी लोगों का बेहतरीन तरीके से आंसर आ रहा होगा कि they are aquatic species. याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। इन रिक्सिया एंथ्रोजोइड्स आर, काफी अच्छा क्वेश्चन है। रिक्सिया में एंथ्रोजोइड्स होता है, रिक्सिया में एंथ्रोजोइड्स होता है। In Riccia antherozoids are long होता है, कर्व्ड होता है, मल्टीसिलिएटेड होता है। आप बताएंगे महा गलत है, ये बाईफ्लैजिलेटेड होता है। Short and without any flagella, ये भी गलत है।
ये होता है इलोंगेटेड, कर्व्ड एंड बाइफ्लैजिलेटेड। इसका सही आंसर है इलोंगेटेड, कर्व्ड एंड बाइफ्लैजिलेटेड। इसका एंथ्रोजोइड्स कैसा होता है? लगभग सभी का करेक्ट आंसर आ रहा है, इलोंगेटेड होता है। जी अनुराधा जी, इसका जो है, जो एंथ्रोजोइड्स होता है वो इलोंगेटेड होता है, कर्व्ड होता है और बाइफ्लैजिलेटेड होता है। उम्मीद करते हैं लगभग सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर आपकी स्क्रीन पर। Which among the following shows maximum sporogenous tissue? इसमें से कौन है जिसमें मैक्सिमम स्पोरोजिनस टिश्यू देखने को मिलते हैं? जी आप बताएंगे इसमें कौन है जिसमें मैक्सिमम स्पोरोजिनस टिश्यू देखने को मिलते हैं? तो आप बताएंगे रिक्सिया इसका करेक्ट आंसर है, क्योंकि रिक्सिया में कोई इलेटर्स नहीं बनते, जो स्पोरोजिनस टिश्यू होता है वो फर्टाइल ही होता है और ये रिक्सिया इसका करेक्ट आंसर है। लेकिन रिक्सिया क्रिस्टलाइना की जब बात आती है तो रिक्सिया क्रिस्टलाइना में आप सभी को याद है कि वहां पर कुछ स्पोरोजिनस सेल्स जो होती हैं वो नर्स सेल का फॉर्मेशन करती हैं और रिक्सिया क्रिस्टलाइना में नर्स सेल पाई जाती हैं जो स्पोर को डेवलप होने के लिए नरिशमेंट प्रोवाइड करती हैं, इसीलिए इनको नर्स सेल कहा जाता है। कभी आपसे पूछा जाए कि नर्स सेल किसमें प्रेजेंट होती है तो रिक्सिया की क्रिस्टलाइना स्पीसीज याद रखिएगा। तो रिक्सिया में स्पोरोजिनस टिश्यू क्या होते हैं? सबसे ज्यादा होते हैं, क्योंकि इसमें इलेटर्स का फॉर्मेशन नहीं होता है। कैलिप्ट्रा डेवलप्स फ्रॉम, कैलिप्ट्रा कहां से डेवलप होते हैं? उम्मीद करते हैं सभी का करेक्ट आंसर आएगा। जी ये कहां से डेवलप होते हैं? जी ये कहां से डेवलप होते हैं बताने की कोशिश करिएगा। सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है कि ये डेवलप होते हैं वेंटर वॉल से। कहां से डेवलप होते हैं? जी ये डेवलप होते हैं वेंटर वॉल से, वॉल ऑफ वेंटर से ये डेवलप होते हैं। ये कहां से डेवलप होते हैं? वॉल ऑफ वेंटर से ये डेवलप होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पर। An archegonia of Riccia has, Riccia के आर्चिगोनिया में होता है फोर नेक कैनाल सेल होती है, एक वेंटर कैनाल सेल होती है और एक ऊ स्फीयर होता है। फोर नेक कैनाल सेल होती है, two venter canal, two venter canal cell होती है और एक ऊ स्फीयर होता है। फोर नेक कैनाल सेल होती है, वन वेंटर कैनाल सेल होती है, टू ऊ स्फीयर होता है। सबसे पहले तो आपका ये गलत हो गया, सी, सी नहीं होगा, टू स्फीयर नहीं होता। सिक्स नेक कैनाल सेल होती है, आप बताएंगे ये भी गलत हो गया। रिक्सिया में फोर नेक कैनाल सेल होती है और एक वेंटर कैनाल सेल होती है और एक ऊ स्फीयर होता है। इसका सही आंसर जितने लोगों ने ए किया है लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर है A is the right answer. इसमें क्या होता है? इसमें फोर नेक कैनाल सेल होती हैं, एक वेंटर कैनाल होता है और एक ऊ स्फीयर होता है। This is the right answer. और उम्मीद करते हैं लगभग सभी का करेक्ट आंसर होगा।
Spores are Riccia, spores of Riccia are liberated by, Riccia के स्पोर्स लिबरेट होते हैं किसके द्वारा? जी, spores of Riccia are liberated by peristome teeth and seta के द्वारा, shrinkage of annulus and explosion of capsule के द्वारा, death and decay of thallus and external pressure on calyptra के द्वारा, जीरो कैजी ऑफ इलेटर्स के द्वारा। इसका सही आंसर है ये लिबरेट होते हैं death and decay of thallus and external presence pressure of calyptra. ये जब इनका थैलस डेथ और डिके करता है और कैलिप्ट्रा का प्रेशर होता है तब ये क्या होते हैं, इनके स्पोर्स लिबरेटेड होते हैं। और लगभग सभी का करेक्ट आंसर चल रहा है C is the right answer. Manju ji, Gautam Yashpal ji बहुत दिन बाद, राहुल तिवारी जी, दिव्या जी, उषा गुप्ता जी, खतीजा शहजाद जी, मनोज कुमार जी, योगिता जी, हरकेश जी, अर्जुन कुमार जी, होली से वापस आ गए क्या भाई, समीक्षा सिंह जी, नंदिनी यादव जी, अनुरोध जायसवाल जी, पंकज कुमार जी, उपासना चौहान जी, अनुराधा जी, नंदनी जी, संगीता सिंह जी, अभिराज पाल जी। उम्मीद करते हैं उपासना चौहान जी, लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। एट नंबर क्वेश्चन है रिक्सिया, रिक्सिया या ब्रायोफाइट्स में sporophyte is parasitic over gametophyte, gametophyte is parasitic over sporophyte, sporophyte is independent of gametophyte, sporophyte is semi parasite. इसका सही आंसर क्या हो जाएगा बताने की कोशिश करिएगा और उम्मीद करते हैं करेक्ट आंसर आ रहा होगा। जी विनय मैनी जी का आंसर दिख गया है। अभिमन्यु निषाद जी आंसर करें। राहुल तिवारी इटावा जी, क्या भाई राहुल जी कैसे गड़बड़ हो गया? अरे भाई रिक्सिया में या ब्रायोफाइट्स में आपने क्या पढ़ा है? आपने पढ़ा है स्पोरोफाइट जो होता है वो क्या होता है, डिपेंडेंट होता है ऑन गैमेटोफाइट। कब पढ़ लिया कि स्पोरोफाइट इंडिपेंडेंट होता है? अरे हमेशा से याद रखा है कि स्पोरोफाइट जो होता है वो गैमेटोफाइट पर क्या होता है, डिपेंडेंट होता है, और जो डिपेंडेंट होता है उसको पैरासाइट ही बोलते हैं। जी जो डिपेंडेंट होता है उसे पैरासाइट ही बोलते हैं। इसका सही आंसर है A, sporophyte is parasitic over gametophyte. Sporophyte is independent महा गलत है क्योंकि गैमेटोफाइट इंडिपेंडेंट होता है। स्पोरोफाइट is semi parasite, ये फ्यूनेरिया में देखने को मिलता है। फ्यूनेरिया में जो होता है ये देखने को मिलता है। रिक्सिया में क्या होता है, टोटली डिपेंडेंट होता है, टोटली डिपेंडेंट होता है जी।
अंकिता जी, हमें पता है आप क्लास में हैं। श्रद्धा मिश्रा जी, अनुपा तिवारी जी, सोनम राजपूत जी, गलती से मिस्टेक हो गई, ओके कोई बात नहीं जी। खतीजा शहजाद जी, अन-, अनुपा तिवारी जी, संदीप कुमार जी, कैसे हैं संदीप जी? जी उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें क्लियर जी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 आपकी स्क्रीन पर। Rhizoids in Riccia are, Riccia की राइजॉइड्स होती हैं। In rhizoids Riccia are unicellular, rhizoids in Riccia are unicellular, smooth walled, unicellular, tuberculated, both smooth walled and tuberculated unicellular, multicellular, smooth walled and tuberculated. तो सबसे पहले आपको हटा देना है, मल्टीसेलुलर नहीं होता, both smooth walled and tuberculated होता है जी। कैसा होता है? स्मूथ वॉल्ड एंड ट्यूबरकुलेटेड होता है। क्वेश्चन सॉल्व करते समय आपको याद आया होगा, ये लिगुलेट, लिगुलेट बताया था, ये रिक्सिया में होता है, ये रिक्सिया में होता है, याद आया होगा। अपेंडिकुलेट, ये दोनों नाम किसके हैं? स्केल्स के नाम हैं, लेकिन आपको कहां पता, आपको तो याद आया कि एक लिखा था कि लिगुलेट और अपेंडिकुलेट ये दोनों मार्केंशिया में होता है, आपको तो ये याद आया जी। आपको खूब पुराना याद आता है और कुछ लोगों को धूमिल दिखाई देता है जी। लिगुलेट रिक्सिया में होता है, this is scales, smooth walled भी होता है, ट्यूबरकुलेटेड होता है जी। खतीजा जी बिल्कुल सही है। और ये याद रखिएगा जो स्केल्स होती हैं दोनों क्या हैं? स्केल्स। स्केल्स जो होती हैं ये स्केल्स मल्टी सेलुलर होती हैं, स्केल्स जो होती हैं ये मल्टी सेलुलर होती हैं, जबकि राइजॉइड्स जो होता है वो यूनिसेलुलर होता है। और याद रखिएगा कि आपका जो रिक्सिया है, रिक्सिया में ये स्मूथ वॉल्ड और ट्यूबरकुलेटेड दोनों राइजॉइड्स होते हैं। जब राइजॉइड्स ऐसे होते हैं तो इसे हम लोग स्मूथ वॉल्ड बोलते हैं, और जब राइजॉइड्स में माइटोकॉन्ड्रिया की तरह क्रिस्टी बनते हुए दिखे तो समझ जाइए इसे क्या कहते हैं, इसे ट्यूबरकुलेटेड कहते हैं। तो रिक्सिया में दोनों तरह के आपके राइजॉइड्स देखने को मिलते हैं। तो आपका सही आंसर हो जाएगा C. Next question, question number 10 आपकी स्क्रीन पर। स्पोरोफाइट ऑफ रिक्सिया कंटेन्स, रिक्सिया के स्पोरोफाइट्स में होता है, देखते हैं किसका करेक्ट आंसर आता है। रिक्सिया के स्पोरोफाइट्स में होता है, क्या क्या होता है?
बिल्कुल सही, ट्यूबरकुलेटेड राइजोइड्स को ही पेग लाइक राइजोइड्स कहते हैं। जी अंकिता जी डन है, बताने की कोशिश करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, उम्मीद करता हूं करेक्ट आंसर आएगा। Sporophyte of Riccia contains, Riccia के स्पोरोफाइट्स में होते हैं, क्या होते हैं? तो आप बताएंगे सर इसमें स्पोर्स होते हैं प्लस इसमें नर्स सेल होती हैं, और इसी नर्स सेल को क्या लिख दिया गया है? न्यूट्रिटिव सेल लिख दिया गया है। तो आपका सही आंसर हो जाएगा spores plus nutritive cell, spores plus nutritive cell. Aarti Rajput ji स्वागत है जी, इसका सही आंसर हो जाएगा जी, करेक्ट है जी। गुड इवनिंग सभी को। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 11 आपकी स्क्रीन पर। Riccia gametophyte develop from spores and ends in. Riccia का गैमेटोफाइट स्पोर से डेवलप होता है। हाँ भाई बिल्कुल सही है, जब गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट होता है तो स्पोर से होता है, और गैमेटोफाइट का जब एंड होता है तो जाइगोट से होता है। तो ये पॉइंट याद रखना है कि गैमेटोफाइट की लास्ट सेल जो होती है जाइगोट होती है, गैमेटोफाइट की जो स्टार्टिंग सेल होती है, बिगिंस होता है, वो स्पोर से होता है। तो आप सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा कि इसका जो लास्ट सेल होता है, लास्ट स्टेज होती है, that is called zygote. इसे हम लोग जाइगोट के नाम से जानते हैं। Riccia gametophyte develops from spores and ends in zygote. और उम्मीद करते हैं सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, zygote is the right answer. Ji zygote is the right answer. और स्पोरोफाइट की शुरुआत जो होती है वो जाइगोट से होती है, जाइगोट से होती है, और एंड जो होता है वो स्पोर से होता है। Plant body of Riccia is, Riccia की प्लांट बॉडी होती है, रिक्सिया की प्लांट बॉडी कैसी होती है? आपके पास ऑप्शन है प्लांट बॉडी ऑफ रिक्सिया या प्लांट बॉडी ऑफ ब्रायोफाइट्स। तो आप सभी का आंसर आएगा gametophyte is the right answer. लगभग सभी लोग का आंसर आ रहा होगा प्लांट बॉडी is gametophyte. इसकी प्लांट बॉडी क्या होती है? गैमेटोफाइट होती है। और सभी लोगों का लगभग लगभग करेक्ट आंसर है जी। जूली पाल जी, संदीप कुमार जी, नंदिनी जी, क्षमा जी, सोनम राजपूत जी, मनोज कुमार जी, समीना शेख जी, लगभग सभी लोगों के करेक्ट आंसर आ रहे हैं। Thallus of Riccia is, Riccia का थैलस होता है ट्रिप्लॉइड, डिप्लॉइड, हैप्लॉइड या टेट्राप्लॉइड। आप सभी का आंसर आएगा रिक्सिया का थैलस कौन होता है? रिक्सिया का थैलस गैमेटोफाइट होता है। और गैमेटोफाइट कैसा होता है? गैमेटोफाइट हैप्लॉइड होता है। गैमेटोफाइट कैसा होता है? तो आप सभी का आंसर आएगा गैमेटोफाइट हैप्लॉइड स्ट्रक्चर होता है। और इस आधार पर आप सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा कि गैमेटोफाइट हैप्लॉइड स्ट्रक्चर होता है।
ये थे रिक्सिया से संबंधित प्रश्न जो आपके सामने पहुंचे। दोस्तों, आप में से जिन लोगों ने आज एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा किया है और जो है संस्था से आज जुड़े हैं, उन सभी लोगों को टाइम टेबल मिल चुका होगा। सभी लोग बाखूबी जानते हैं कि आपकी संस्था में टारगेट 24 फर्स्ट बैच और टारगेट 24 सेकेंड बैच, दो बैचेस चल रहे हैं। टारगेट 24 सेकेंड बैच अभी फेब में स्टार्ट हुआ है। टारगेट 24 सेकेंड बैच ये अभी स्टार्ट हुआ है और इस बैच में मॉर्निंग की क्लास में साढ़े दस बजे ब्रायोफाइटा का टॉपिक चल रहा है और इवनिंग की क्लास में सात बजे यहां पर नॉन कॉर्डेट का टॉपिक चल रहा है। आप में से जो लोग इस बैच से जुड़े हैं, ये सभी लोग पूरे ईमानदारी के साथ, आज सैटरडे है, आज सैटरडे है, आप इसमें मोलस्का का टॉपिक को बेहतरीन तरीके से अपनी कॉपी में नोट करेंगे। और कल संडे है, दो दिन में आप सभी लोग मोलस्का को कंप्लीट करेंगे। मंडे से शेड्यूल से आपकी क्लासेस होंगी और मॉर्निंग में ब्रायोफाइटा में हम सभी लोगों ने रिक्सिया पढ़ लिया है, जिसका प्रैक्टिस सेशन कर रहे हैं। अगला टॉपिक हम लोग मार्केंशिया पढ़ेंगे, फिर उसका भी प्रैक्टिस सेशन करेंगे। मोलस्का में हम लोगों ने पाइला पढ़ लिया है, हम लोगों ने यूनियो पढ़ लिया है। अब हमारा अगला टॉपिक होगा जिसमें हम लोग पढ़ेंगे इकाइनोडर्मेटा के बारे में। हम सभी लोग अगला फाइलम पढ़ेंगे इकाइनोडर्मेटा। लेकिन यूनियो के केस में हम थोड़ा सा डिटेल में जाते हैं आपके साथ। यूनियो में कल हमने डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ाया है और यूनियो में कल रिस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ाया है। दो टॉपिक को हमने हैंडल किया है। अभी इसमें सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ना है, अभी इसमें हम लोगों को एक्सक्रीटरी सिस्टम पढ़ना है, अभी हम लोगों को इसमें रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ना है। ये तीन टॉपिक को डिटेल में और पढ़ लेना है, उसके बाद फिर इकाइनोडर्मेटा शुरू होगा। तो जिन लोगों ने आज एडमिशन की प्रक्रिया पूरी की है वो अपनी क्लासेस को तेजी से कंप्लीट करें, और जो लोग अभी तक क्लास में किसी कारणवश जुड़ नहीं पाए हैं वो सभी लोग क्लास से जुड़ने के लिए eight seven five six seven zero three five double eight पर ज्वाइन बायोलॉजी लिखकर भेजें और अपने एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा करें। और आप में से जो लोग उत्तराखंड एलटी का एग्जाम दे रहे हैं, जो लोग उत्तराखंड एलटी के एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं, या फिर जो लोग बिहार के लिए तैयारी कर रहे हैं अगस्त में होने वाले एग्जाम के लिए, जो लोग इसकी तैयारी कर रहे हैं, या फिर एलटी उत्तराखंड की तैयारी कर रहे हैं, या फिर छत्तीसगढ़ के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, झारखंड के लिए कर रहे हैं, और वो सभी लोग जो है अपनी प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो आपकी संस्था में टारगेट 24 फर्स्ट बैच है, जिसमें लगभग 90% कोर्स कवर हो चुका है और ये मई में इसका बैच फिनिश हो जाएगा। मई में बैच फिनिश हो जाएगा।
और आप सभी लोग चाहते हैं कि आप कम समय में पूरी क्लासेस को पा सकें, तो आप सभी लोग इस बैच से जुड़ें और अपने एलटी के एग्जाम के लिए, छत्तीसगढ़ के एग्जाम के लिए, झारखंड के एग्जाम के लिए, बिहार के एग्जाम के लिए, या फिर आने वाले ईएमआरएस के एग्जाम के लिए, या फिर केवीएस के एग्जाम के लिए, ये आपके लिए फोकसेबल होगा, जिससे आपको फायदा मिल सकता है। तो आप सभी लोग क्लास से जुड़ने के लिए इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं और ज्वाइन बायोलॉजी लिखकर भेज सकते हैं। और जिनकी प्रिपरेशन बेहतर तरीके से हो गई है, गोल्ड बैच के, खास करके गोल्ड बैच के लोग, जिन लोगों ने अपना बैच कंप्लीट कर लिया है और अभी तक किसी कारणवश श्योर टेस्ट सीरीज से प्रैक्टिस सेशन नहीं कर रहे हैं, वो सभी लोग प्रैक्टिस सेशन के लिए इस बैच से जुड़े। और 100 मान के चलिए कि इसमें 12,250 प्रश्न हैं। आप हर रोज अगर एक प्रैक्टिस सेशन करेंगे तो काफी अच्छा फील करेंगे। वादे के मुताबिक जो सभी लोग हैं, सभी लोगों ने कहा था कि होली के बाद वेडनेसडे से हम सभी लोग एक प्रैक्टिस सेशन सॉल्व करेंगे। ईमानदारी से बताइएगा कि क्या आप सभी लोग एक प्रैक्टिस सेशन डेली सॉल्व कर रहे हैं? आपके आंसर्स हम देखना चाहते हैं। फिर उसके बाद क्वेश्चन पर आते हैं। जी, आप सभी लोग बताने की कोशिश करिए। रोली जी हमने किया है सर, आफरीन सिद्दीकी जी वालेकुम अस्सलाम जी, त्रिशा यादव जी किया है सर, राहुल तिवारी जी चल रहा है सर जी, बहुत अच्छे, वेरी गुड। अतहर अंसारी जी नहीं सर, शुरू करेंगे कल से। कल कब आता है अतहर जी? सिंसियर कैंडिडेट ऐसा करते हैं। मनोज कुमार जी जी, संगीता सिंह जी शुरू है। टेन सीरीज कंप्लीट, कैसा फील कर रहे हैं जी? जो है टेन को पूरा करने के बाद राहुल जी कैसा फील कर रहे हैं? कर रहे हैं अभिराज जी, योगिता जी कर रही हैं, समीना शेख जी हमने भी परचेज नहीं किया है। अरे जल्दी जल्दी जिन लोगों ने परचेज नहीं किया है, खास करके गोल्ड बैच के लोग, क्योंकि आज आज मेरे पास करीब चार से पांच फोन आए थे, वो भी गोल्ड बैच के स्टूडेंट्स के थे। उन लोगों का कहना यह था कि सर अभी थोड़ी सी क्लासेस बची हुई हैं, तो क्या पहले से शुरू हो, हो जाए? तो मैंने कहा नहीं, आप क्लास को कंप्लीट कर लीजिए, पहले क्लास कंप्लीट क्लास कंप्लीट कर लीजिए, उसके बाद श्योर टेस्ट सीरीज से जुड़िए। और इस श्योर टेस्ट सीरीज में 12,250 प्रश्न हैं, आप सभी लोग उसमें से सॉल्व करना शुरू करिए। शायद एक दो लोग क्लास में जुड़े भी, तो आप में से जो लोग हैं जो प्रैक्टिस सेशन करना चाहते हैं वो सभी लोग कंटिन्यू करें और श्योर टेस्ट सीरीज से जुड़े। इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए, प्लस आपके लिए तीन से चार महीने अच्छे से पढ़ने का मौका मिलेगा। तीन से चार महीने आप रोज एक टेस्ट सीरीज सॉल्व करेंगे, तब आपको तीन से चार महीने लगेंगे।
सोचिए, जब कभी एग्जाम देने जाएंगे आप और 70 नहीं 90 टेस्ट सीरीज लेकर जाएंगे, आप पहली बार एग्जाम में अपीयर होंगे जब 90 श्योर टेस्ट सीरीज सॉल्व करके अपीयर होंगे। बायोलॉजी से कोई भी एग्जाम हो, चाहे वो बायोलॉजी से आरपीएससी का एग्जाम हो, चाहे बायोलॉजी से छत्तीसगढ़ का एग्जाम हो, चाहे झारखंड का एग्जाम हो, चाहे हिमाचल का हो, चाहे दिल्ली एसएसबी का हो, चाहे यूपी का हो, चाहे जिस स्टेट का एग्जाम होगा, बायोलॉजी के प्रश्न आपको वहीं से मिलेंगे। तो आप सभी लोग पूरी ईमानदारी के साथ उस श्योर टेस्ट सीरीज से जुड़ें और अपना प्रैक्टिस सेशन कंटिन्यू करें। फिल इन द ब्लैंक्स का पहला प्रश्न है, इन पाइला मेंटल सिक्रीट्स। पाइला में मेंटल सिक्रीट करता है। आरएल कोटपाल में ट्रू आर आरएल कोटपाल की बुक में यह क्वेश्चन दिया हुआ है। आरएल कोटपाल जो लोग फॉलो करते होंगे उनको पता है कि फिलिंग द ब्लैंक्स का तीन क्वेश्चन दिया है और वही तीनों क्वेश्चन आपके सामने है, क्योंकि जब एग्जामिनेशन में नॉन कॉर्डेट से प्रश्न बनते हैं तो आरएल कोटपाल को फॉलो किया जाता है। जब फॉलो किया जाता है तो कितने क्वेश्चन उठाने हैं, पूरे कोटपाल से 18 से 20 क्वेश्चन उठाने हैं। तो हो सकता है कि अगर आपकी प्रैक्टिस बेहतर तरीके से रहे तो आप जो भी क्वेश्चन उठे वो आप आसानी से हैंडल कर लें। तो ये एग्जामिनेशन के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। बताने की कोशिश करिएगा इसका सही आंसर क्या हो सकता है, इसका सही आंसर क्या हो सकता है जी। तो ज्ञान पटेल जी का आंसर आ रहा है सर कैल्शियम कार्बोनेट। बहुत अच्छे, बिल्कुल सही। जो जितने लोगों ने आंसर किया है कि Pila mantle secretes shell of calcium carbonate, सभी का करेक्ट है। शेल ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट, ये कैल्शियम कार्बोनेट शेल जो होता है, शेल का कैल्शियम कार्बोनेट जो होता है यही सिक्रीट करता है। In Pila mantle secretes shell of calcium carbonate, Pila में मेंटल जो है शेल ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट को सिक्रीट करता है। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट होगा। दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन आपके सामने एक साथ है। In Pila aerial respiration occurs through, Pila में एरियल रिस्पिरेशन होता है। पाइला में दो टाइप का रिस्पिरेशन होता है, पाइला में दो टाइप का रिस्पिरेशन होता है। आपसे पूछा है एरियल रिस्पिरेशन किससे होता है। एक होता है अक्वेटिक रिस्पिरेशन, पाइला में अक्वेटिक रिस्पिरेशन भी होता है। जब पाइला कहां रहता है, पानी में रहता है, तो यह अक्वेटिक रिस्पिरेशन करता है। और जब अक्वेटिक रिस्पिरेशन करता है तो गिल्स को यूज करता है, जिसे टिनिडिया कहा जाता है, टिनिडिया भी कहते हैं। गिल्स या टिनिडिया को यूज करता है। लेकिन जब एरियल रिस्पिरेशन करता है तो क्या यूज करता है, in Pila aerial respiration occurs through pulmonary sac.
Pulmonary sac is the right answer. ये पल्मोनरी सैक्स को यूज करता है, या आप कह सकते हैं ये लंग्स को यूज करता है। उम्मीद करता हूं सभी का करेक्ट आंसर आना चाहिए कि ये पल्मोनरी सैक यूज करता है या लंग्स को यूज करता है। जी, लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है कि जब ये एरियल रिस्पिरेशन करता है तो ये पल्मोनरी सैक को यूज करता है, और जब ये एक्वेटिक रिस्पिरेशन करता है तो गिल्स को यूज करता है। Chemically molluscans shell is formed of, chemically molluscan shell किसकी बनती है? तो आप बताएंगे sir chemically molluscan shell calcium carbonate की बनती है। किसकी बनती है? Calcium carbonate. लेकिन आंसर में ये तो नहीं आएगा, क्योंकि आंसर में यहां पर एक भरा जाएगा और यहां पर एक भरा जाएगा, तो आंसर तो ये नहीं होगा। कैल्शियम कार्बोनेट होता है, लेकिन किस फॉर्म में होता है ये यहां पर आंसर पूछा है। तो आप समझ बूझ करके ये तो कह ही सकते हैं कि सर इसमें कैल्शियम कार्बोनेट नहीं होगा, बल्कि कैल्शियम कार्बोनेट का फॉर्म होगा। वो फॉर्म कौन सा है? तो आप बताएंगे एक फॉर्म होता है कैल्साइट, एक होता है कैल्साइट और एक होता है आर्गोनाइट। तो इसका सही आंसर होगा यहां पर फिल होगा आर्गोनाइट और कैल्साइट। यहां पर फिल होगा आर्गोनाइट और कैल्साइट। जी, यहां पर फिल होगा कैल्साइट और आर्गोनाइट। और ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, calcite and aragonite. Next question पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 आएगा आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में। Fresh water apple snail is, इसमें से कौन है जो फ्रेश वाटर एप्पल स्नेल के नाम से जाना जाता है? सभी लोगों का तेजी से आंसर चलेगा कि कौन है जो फ्रेश वाटर एप्पल स्नेल के नाम से जाना जाता है। लगभग सभी का करेक्ट आंसर आ रहा है, दिस इज पाइला। पाइला को फ्रेश वाटर एप्पल स्नेल के नाम से जानते हैं। पाइला का हार्ट जो होता है वो कितने चैम्बर का होता है? अगर आपसे पूछा जाए इसके हार्ट में चैम्बर्स कितने होते हैं, इसके हार्ट में चैम्बर्स कितने होते हैं, तो वह क्या आंसर आ रहा है? अगर पूछा जाए कि पाइला के हार्ट में चैम्बर्स कितने होते हैं, जी, तो मनोज कुमार का आंसर आया 2 चैम्बर होते हैं। जी, खतीजा शहजाद जी का आंसर आया 2 चैम्बर। अनुरोध जायसवाल जी का आंसर आया 3 चैम्बर होते हैं। योगिता त्रिवेदी जी का आंसर आया 2 चैम्बर। जी, किसको सही माना जाए भाई, 2 चैम्बर वालों को या 3 चैम्बर वालों को? जी, तो पता ये चला कि सर जो जो लोग बता रहे हैं 2 चैम्बर होता है उनका सही है, इसका 2 चैम्बर होता है। और आपको डायग्राम बना के दिखाया था कुछ इस तरीके से होता है, 2 चैम्बर होता है। कितने चैम्बर होते हैं? 2 चैम्बर। अनुरोध जी याद रखना है। अगर पूछा जाए यूनियो में कितना चैम्बर होता है तो आपको तो याद है ना, यूनियो, यूनियो का हार्ट दुनिया में बहुत फेमस हार्ट है, यूनियो का हार्ट बहुत फेमस हार्ट है। इस हार्ट से एलिमेंट्री कैनाल पास होती है, सबसे खास बात है। यूनियो के हार्ट से एलिमेंट्री कैनाल पास होती है। यूनियो का हार्ट जो होता है वो कुछ इस तरह से होता है, लाइक this. यूनियो का हार्ट कुछ इस तरह से होता है, लाइक this. एक चैम्बर ये कहलाता है वेंट्रिकल, ये चैम्बर कहलाता है ऑरिकल। इसमें तीन चैम्बर होते हैं। यूनियो के हार्ट में तीन चैम्बर होते हैं, जबकि पाइला के हार्ट में दो चैम्बर होते हैं। उम्मीद करते हैं यूनियो का हार्ट स्पेशल हार्ट है, इससे एलिमेंट्री कैनाल पास आउट होती है। यूनियो का हार्ट स्पेशल हार्ट है, थ्री चैम्बर का होता है, दो ऑरिकल होते हैं, एक वेंट्रिकल होता है, और इससे एलिमेंट्री कैनाल पास आउट होती है। और उम्मीद करते हैं आप सभी को याद रहेगा, यूनियो के हार्ट थ्री चैम्बर्ड होते हैं और इससे कौन पास आउट होता है? इससे पास आउट होता है एलिमेंट्री कैनाल। कौन पास आउट होता है? एलिमेंट्री कैनाल पास आउट होता है। तो आपसे कभी पूछा जाए कि किसके हार्ट से एलिमेंट्री कैनाल पास आउट होता है, तो आप सभी लोग बताएंगे कि ये जो है आपका यूनियो का हार्ट है जिससे एलिमेंट्री कैनाल पास आउट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। Aerial respiration in Pila occurs from. Pila में एरियल रिस्पिरेशन किसके द्वारा होता है? पाइला में एरियल रिस्पिरेशन किसके द्वारा होता है? Aerial respiration in Pila occurs from mantle, ctenidium, pulmonary sac, bronchi. सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। एरियल रिस्पिरेशन के लिए पल्मोनरी सैक जाना जाता है। एरियल रिस्पिरेशन के लिए पल्मोनरी सैक जाना जाता है। और उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। Done. Next question, question number three आपकी स्क्रीन पर। Excretory organ of Pila is. Pila का एक्सक्रीटरी आर्गन होता है। देखते हैं कितने लोगों का सही होता है, कितने लोगों का गलत होता है। गलत और सही के इस सिलसिले को यहीं पर देखते हैं कि आपका आंसर क्या आता है। Excretory organ of Pila, Keber's organ, kidney, renal organ, none. जब कभी आप पढ़ते हैं तो आपको गुरुजी पढ़ाते हैं कि पाइला में एक्सक्रीटरी आर्गन होता है मेटानेफ्रीडिया। मेटानेफ्रीडिया। फिर आगे कहते हैं इसी मेटानेफ्रीडिया को आर्गन ऑफ बोजैनस कहा जाता है, इसी को आर्गन ऑफ बोजैनस कहा जाता है। फिर आप यही पढ़ते हैं इसी को केबर्स आर्गन कहा जाता है, इसी को केबर्स आर्गन कहा जाता है। इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। आपके पास क्या दिया है? मेटानेफ्रीडिया भी दिया है, आर्गन ऑफ बोजैनस दिया है, केबर्स आर्गन भी दिया है। और इन तीनों के आधार पर आपको आंसर में क्या मिल रहा है? आपको आंसर में मिल रहा है जी जी उपासना चौहान जी, तो यहां पर आपको ये तीनों ऑप्शन देखने को मिलते हैं, ये तीनों देखने को मिलते हैं। आर्गन ऑफ बोजैनस इसमें ऑप्शन नहीं है। ये जो आपको थोड़ा सा और अंदर इसलिए कहते हैं डिटेल में पढ़ना चाहिए, फटाफट कोर्स खत्म करना बहादुरी नहीं है। कम समय में, एक दिन में अगर आप पूरा एनिमल फिजियोलॉजी रिवाइज कर लेते हैं तो इट इज नॉट गुड, लेकिन एनिमल फिजियोलॉजी जब रिवाइज कर लें तो उससे कोई क्वेश्चन फंसने नहीं चाहिए। इस तरीके से अपनी प्रिपरेशन करना चाहिए कि गड़बड़ नहीं होना चाहिए। ये जो मेटानेफ्रीडिया होता है ये रीनल चैम्बर से मिलकर बना होता है। रीनल चैम्बर, इसमें दो रीनल चैम्बर होते हैं, एंटीरियर और पोस्टीरियर। ये इससे मिलकर बना होता है, एक्सक्रीशन इसके द्वारा होता है, रीनल चैम्बर के द्वारा, इसलिए इसका सही आर्गन है रीनल आर्गन्स। इसका सही आंसर, आ, आ, आंसर होगा रीनल आर्गन्स, केबर्स आर्गन नहीं बल्कि renal organ is the right answer, क्योंकि मेटानेफ्रीडिया जो होता है ये रीनल चैम्बर से मिलकर बनता है और इस रीनल चैम्बर के माध्यम से क्या होता है, इनका जो है एक्सक्रीशन होता है। इसलिए आप सभी का करेक्ट आंसर होना चाहिए इसका रीनल आर्गन्स। याद रखिएगा, कभी आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि एक्सक्रीटरी आर्गन पाइला का कौन सा होता है तो रीनल आर्गन्स याद रखिएगा। Organ of Bojanus is the excretory organ of, आप बताएंगे बिल्कुल करेक्ट है, यूनियो का भी होता है और पाइला का भी होता है, इसलिए इसका सही आंसर है बोथ, दोनों में ये पाया जाता है। Organ of Bojanus, organ of Bojanus के लिए आप याद रखेंगे दोनों इसका करेक्ट आंसर है। आर्गन ऑफ बोजैनस के लिए आप याद रखेंगे ये दोनों इसका करेक्ट आंसर है। Respiratory pigment in Mollusca is, Mollusca में रिस्पायरेटरी पिगमेंट होता है, कौन सा रिस्पायरेटरी पिगमेंट होता है? Respiratory pigment in Mollusca is, Mollusca में रिस्पायरेटरी पिगमेंट होता है haemoglobin, erythrosin, haemocyanin, none of this. सबका करेक्ट आंसर आ रहा होगा। कॉपर कंटेनिंग कंपाउंड होता है, कॉपर कंटेनिंग पिगमेंट होता है जिसे हीमोसाइनिन के नाम से जानते हैं। कॉपर कंटेनिंग पिगमेंट होता है जिसे हीमोसाइनिन के नाम से जानते हैं। और आशा करते हैं सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। Haemocyanin is the right answer. Copper containing, ji copper containing pigment होता है जिसे हीमोसाइनिन के नाम से जानते हैं। ये कॉपर कंटेनिंग पर फोकस क्यों कर रहे हैं? क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि इसमें से कौन कॉपर कंटेनिंग होता है। एक आसान सा क्वेश्चन जो कि आपके सामने काफी बार देखने को मिला है एग्जामिनेशन में, प्रैक्टिस सेशन में, और जो है आप कह सकते हैं क्लास में पढ़ते समय आपने इस प्रश्न को कई बार देखा है। How many teeth are found in a row of radula? Radula के एक रो में कितने टीथ पाए जाते हैं? वैसे रेडुला के दोनों रो में आपको पता है, दोनों रो में 14 टीथ पाए जाते हैं। पूछ रहा है कि एक रो में कितने होते हैं? भाई 14 टू में होते हैं तो एक में कितने आ जाएंगे? 7। तो सभी का करेक्ट आंसर आएगा 7। यहीं पर याद रखिएगा ये पाइला में पाया जाता है, रेडुला जो होता है ये पाइला में पाया जाता है, जबकि यूनियो में क्या होता है? यूनियो में एब्सेंट होता है। यूनियो में ये क्या होता है? एब्सेंट होता है। तो आप लोग याद रखिएगा रेडुला केवल पाइला में पाया जाता है और यूनियो में एब्सेंट होता है। जी समीना शेख जी, खतीजा शहजाद जी, संध्या चौधरी जी, 21112। इसका अगर फार्मूला आपसे पूछे तो आपको याद है 21112, इसका फार्मूला होता है 21112। बहुत अच्छे, गुड। जब इतनी बातें आप सभी लोगों को याद रहती हैं तो काफी अच्छा लगता है जी। रेडुला ओनली पाइला में पाया जाता है जी। साक्षी भारती जी, सुमित्रा मुर्मू जी, संगीता सिंह जी, सोनम राजपूत जी, निकिता गुप्ता जी, जी सुमन मौर्य जी, नंदिनी यादव जी, ममता सिंह जी, गौतम यशपाल जी, राधा वर्मा जी, Ankita with tricky bio hub ji, Athar Ansari ji. Clear? उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर है जी। Next question, torsion is shown in. Torsion, torsion का नाम सुनते ही आप में एक ट्विस्टिंग आ जाती है। जैसे ही टार्जन का नाम सुनते हैं आप में भी एक ट्विस्टिंग आ जाती है। और टार्जन जो होता है ये पाइला के लार्वा में देखने को मिलता है। पाइला का लार्वा जो होता है जिसे वेलिगर लार्वा कहते हैं, जिसे वेलिगर लार्वा कहते हैं, ये वेलिगर लार्वा अपनी बॉडी को ट्विस्ट करता है, twisting, twisting of body. Pila अपनी, पाइला का लार्वा, वेलिगर लार्वा ट्विस्टिंग करता है क्लॉकवाइज। कैसी ट्विस्टिंग करता है? क्लॉकवाइज ट्विस्टिंग करता है और 180 डिग्री पर करता है। क्लॉकवाइज 180 डिग्री पर ट्विस्टिंग करता है। इस ट्विस्टिंग को जो क्लॉकवाइज 180 डिग्री पर यह करता है, इसी ट्विस्टिंग को क्या कहते हैं? टॉर्जन कहते हैं। ये गैस्ट्रोपोडा का आप कह सकते हैं पिक्यूलियर कैरेक्टर है। गैस्ट्रोपोडा का पिक्यूलियर कैरेक्टर है कि इसका लार्वा जो होता है वो अपनी बॉडी को ट्विस्ट करता है, मरोड़ता है। उसकी ट्विस्टिंग की जो घटना होती है 180 डिग्री पर होती है, इसे ही टॉर्जन कहा जाता है। तो टॉर्जन कौन शो करता है? तो टॉर्जन शो करता है आपका पाइला। क्लॉकवाइज 180 डिग्री पर होता है। और जी अनुरोध जायसवाल जी, एंटी क्लॉकवाइज, जब ये क्लॉकवाइज कर लेता है तो ये जब एडल्ट बनता है तो अपनी अवस्था में आता है, तो ये एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज जी, एंटी क्लॉकवाइज और 90 डिग्री पर ट्विस्टिंग करता है, तब ये क्या होता है? इसे बोलते हैं डीटॉर्जन, इसे बोलते हैं डीटॉर्जन।
इसे हम लोग बोलते हैं डीटॉर्जन। और उम्मीद करते हैं कि यहां तक की बातें आप सभी लोगों की क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा सा क्वेश्चन है, the shell coiling right handed. जब सेल राइट हैंड क्वाइल करता है, सेल क्वाइलिंग राइट हैंडेड, जब सेल राइट हैंडेड क्वाइलिंग करता है तो इसे क्या बोलते हैं? जब ये राइट हैंडेड क्वाइलिंग करता है तो इसे डेक्स्ट्रल बोलते हैं, और जब लेफ्ट हैंडेड क्वाइल करता है तो इसे सिनिस्ट्रल बोलते हैं। तो दोनों टर्म याद रखिएगा, राइट हैंडेड, राइट हैंडेड को डेक्स्ट्रल बोलते हैं। अगर ये लेफ्ट हैंडेड क्वाइलिंग करता है, लेफ्ट हैंडेड क्वाइलिंग करता है तो इसे सिनिस्ट्रल बोलते हैं। दोनों टर्म याद रखना है। जब ये राइट हैंडेड क्वाइलिंग करता है तो इसे डेक्स्ट्रल के नाम से जानते हैं। जी क्लियर, उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें क्लियर। बहुत अच्छी बात यह होती है कि क्वेश्चन किसी भी तरीके के हों, आप लोग एडजस्टेबल हैं, चीजें आपको याद है, इसीलिए तो कंटिन्यू रहते हैं कि आप भूलने ना पाए किसी कारण बस आपको चाहे जैसे ही मतलब जो है कह सकते हैं कि बताते रहते हैं कि इतने दिन की आपकी मेहनत है, आप रिवीजन का कार्य दो से चार घंटे भी कंटिन्यू किए रहेंगे और एक प्रैक्टिस सेशन सॉल्व करते रहेंगे तो आपको बहुत प्रॉफिट होने वाली है। बायोलॉजी के सेक्शन से तो प्रश्न गलत नहीं होंगे, दूसरे सेक्शन को आपको मैनेज करके चलना है। टिनिडियम परफॉर्म रिस्पिरेशन इन, टिनिडियम से रिस्पिरेशन किसमें होता है? तो आप बताएंगे टिनिडियम बोले तो गिल्स, गिल्स से रिस्पिरेशन वाटर में होता है। टिनिडियम बोले तो गिल्स, और गिल्स से रिस्पिरेशन कहां होता है? वाटर में होता है। जी उम्मीद करते हैं कि यहां तक की बातें आप सभी लोगों की क्लियर। डन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन आपकी स्क्रीन पर। ब्लड ऑफ पाइला कंटेन्स, आपको ब्लड ऑफ पाइला के बारे में भी बताया था कि ब्लड ऑफ पाइला में होता है क्या होता है? RBC, WBC, amoebocyte, monocyte. पाइला के ब्लड में होता है, बताने की कोशिश करिएगा। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। अभिषेक गिरी जी नमस्ते, प्रणाम, खुश रहिए जी। और लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है कि इसके अमीबो, इसके ब्लड में क्या होता है? हीमोसाइनिन होता है और अमीबोसाइट होता है। इसके ब्लड में क्या होता है? इसके ब्लड में, पाइला के ब्लड में अमीबोसाइट होता है और हीमोसाइनिन होता है। पाइला इज, पाइला होता है मोनोसियस होता है, डायोसियस होता है, हर्माफ्रोडाइट होता है, या फिर नन ऑफ दिस। आप बताएंगे सर पाइला में मेल पाइला अलग होता है, फीमेल पाइला अलग होता है, so it is called dioecious, इसे डायोसियस कहा जाता है।
पाइला में मेल पाइला अलग होता है और फीमेल पाइला अलग होता है। इसमें फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, लेकिन इसका डेवलपमेंट हमेशा एक्सटर्नल होता है। पाइला अपने पाइली बच्चों को भगवान भरोसे छोड़ देता है और वो भगवान भरोसे ग्रो करता है और डेवलपमेंट उसका जो होता है तो आप कह सकते हैं भगवान भरोसे होता है। जी, तो पाइला डायोसियस होता है, इसमें फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है और इसमें आप बताएंगे डेवलपमेंट जो होता है वो कैसा होता है, वो डेवलपमेंट जो होता है वो एक्सटर्नल होता है। क्लियर? उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12 आपकी स्क्रीन पर। In Pila fertilization is internal and development is, तो आप बताएंगे सेम टॉपिक का क्वेश्चन भी उठ गया। पाइला में फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है लेकिन डेवलपमेंट क्या होता है, एक्सटर्नल होता है। ये अपने पाइला बच्चों को भगवान भरोसे छोड़ देता है और इसमें से जो ग्रो कर जाते हैं, जो लाइफ में आ जाते हैं, जो आप कह सकते हैं कि जो है सरवाइव कर जाते हैं, वो पाइला बन जाते हैं। डन। उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का यहां तक का मामला clear. Shell is dextral if the coiling is, shell dextral होगी, इसका जो शेल होगा वो डेक्स्ट्रल होगा इफ द क्वाइलिंग इज, अगर क्वाइलिंग होगी, कैसी क्वाइलिंग, अगर राइट हैंडेड क्वाइलिंग होगी तो शेल जो होगा वो डेक्स्ट्रल होगा, अगर लेफ्ट हैंडेड क्वाइलिंग होगी तो सेल जो होगा वो सिनिस्ट्रल होगा। ये टर्म याद रखना है, ये टर्म काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, एग्जाम के लिए, तो ध्यान रखें कि ये टर्म गड़बड़ नहीं होना चाहिए। Right handed. Pila is, Pila खाता है, ये कार्निवोरस होता है, हर्बीवोरस होता है, स्कैंजीवोरस होता है, ओमनीवोरस होता है। आप सभी का आंसर आएगा पाइला इज हर्बीवोरस, ये हर्बीवोरस होता है। ये क्या होता है, ये हर्बीवोरस होता है। और सभी लोगों को याद रखना है कि Pila is herbivorous in nature. Pilus जो होता, पाइला जो होता है ये हर्बीवोरस होता है। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा। Auspheredium is the associated with, Ausphaeridium का नाम सुनते ही आप सभी लोग जान जाते हैं कि ये कौन है, ये कीमोरिसेप्टर होते हैं। आस्फेरिडियम कौन होते हैं? आस्फेरिडियम कीमोरिसेप्टर होते हैं। और कीमोरिसेप्टर कहां पर दिया है? डाइजेशन, रिस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, ऑल्फैक्टरी। तो आप बताएंगे कीमोरिसेप्टर मतलब ऑल्फैक्टरी से संबंधित होते हैं। ऑस्फेरिडियम ये ऑल्फैक्टरी, ये सेंसिटिव ऑर्गन होते हैं, मतलब सेंसरी ऑर्गन है, और ये कीमोरिसेप्टर होते हैं या ऑल्फैक्टरी सेंसेशन के लिए जाने जाते हैं। स्टेटोसिस्ट ऑफ ऑर्गन, Statocyst organ of, statocyst organ किसके लिए होता है? एक्सक्रीशन के लिए, ऑल्फैक्शन, ऑल्फैक्टेशन के लिए, सिक्रीशन के लिए या इक्विलिब्रियम के लिए? किसके लिए होता है स्टेटोसिस्ट? स्टेटोसिस्ट किसके लिए होता है? स्टेटोसिस्ट का नाम आता है तो आप लोग समझ जाते हैं कि ये बैलेंसिंग आर्गन होता है। स्टेटोसिस्ट क्या होता है? ये बैलेंसिंग आर्गन होता है। और बैलेंसिंग की घटना कौन बता रहा है? बैलेंसिंग की घटना आपका इक्विलिब्रियम बता रहा है। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। Equilibrium is the right answer. Statocyst organ of equilibrium. Gill, gill is monopectinate in. अच्छा सा क्वेश्चन है कि गिल जो होते हैं ये गिल्स मोनोपेक्टिनेट किसमें होते हैं? तो आप बताएंगे सर गिल जो होते हैं मोनोपेक्टिनेट मतलब इसमें केवल एक गिल प्रेजेंट होते हैं, लाइक this. और अगर बाइपेक्टिनेट होगा तो इसमें दो गिल प्रेजेंट होंगे, लाइक this. जब ऐसे सिचुएशन होगी तो this is बाइपेक्टिनेट, और ये देखने को मिलता है सिफेलोपोडा में। सिफेलोपोडा में, सिफेलोपोडा बोले तो सिफेलोपोडा में कौन-कौन आता है भाई? अगर आपसे पूछा जाए सिफेलोपोडा का एग्जाम्पल कौन है तो आंसर क्या देंगे? सिफेलोपोडा का एग्जाम्पल कौन है तो आप सिफेलोपोडा के एग्जाम्पल में किसको रखते हैं? जी देखते हैं कितने लोग करेक्ट आंसर बता रहे हैं। सिफेलो, सिफेलोपोडा का एग्जाम्पल अगर आपसे पूछा जाए तो सिफेलोपोडा में कौन आता है? ऑक्टोपस आता है, लोलिगो आता है, सीपिया आता है, हाँ चलेगा, काफी अच्छा। सिफेलोपोडा में सीपिया आता है, ऑक्टोपस आता है, जी चलेगा। और ये भी तो आता है स्क्विड, स्क्विड भी तो आता है, सीपिया आता है, लोलिगो आता है, स्क्विड आता है, ये सभी आते हैं जी। उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा जी, बहुत अच्छे, गुड। तो आप बताएंगे ये सब आते हैं, और जो है आप बताएंगे इसका सही आंसर है मोनोपेक्टिनेट या कॉम्ब लाइक गिल्स किसमें पाया जाता है? पाइला में पाया जाता है। मोनोपेक्टिनेट गिल्स इसमें पाया जाता है, बाइपेक्टिनेट गिल्स सिफेलोपोडा में पाया जाता है। इसका सही आंसर है Pila. Mode of respiration in Pila, Pila में मोड ऑफ रिस्पिरेशन कैसा होता है? एक्वेटिक, एरियल, नन, बोथ। तो आप बताएंगे सर मोड ऑफ रिस्पिरेशन की बात करें तो इसमें दोनों होता है। जब ये गिल्स से रिस्पिरेशन करता है, एक्वेटिक होता है तो गिल से करता है, जब ये एरियल होता है तो पल्मोनरी सैक से करता है। किससे करता है? पल्मोनरी सैक से करता है।
पल्मोनरी सैक और गिल्स। उम्मीद करते हैं दोनों बातें आप लोगों को याद रखेंगे, याद रखनी है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा D, D is the right answer. Aerial respiration in Pila performed by, aerial respiration Pila में कौन परफॉर्म करता है? बुकलंग्स, गिल्स, पल्मोनरी या पल्मोनरी चैम्बर। तो आप सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा pulmonary chamber is the right answer. Pulmonary से काम नहीं चलेगा, pulmonary chamber is the right answer. और आशा करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर होना चाहिए पल्मोनरी चैम्बर। पल्मोनरी नहीं, पल्मोनरी चैम्बर, पल्मोनरी सैक के नाम से फेमस है। किसके नाम से फेमस है? पल्मोनरी सैक के नाम से फेमस है। 20 number question, radula is present in, radula present होता है, आसान सा क्वेश्चन है लेकिन कभी-कभी कंफ्यूजन दे सकता है। रेडुला प्रेजेंट होता है, किसमें प्रेजेंट होता है? तो सभी लोगों का आंसर आएगा radula is present in, radula present होता है पाइला में। सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा कि रेडुला जो होता है ये किसमें प्रेजेंट होता है? ये पाइला में प्रेजेंट होता है। ये पाइला से प्रश्न थे दोस्तों। आप में से जो लोग बीएससी फाइनल ईयर में हैं, एमएससी फाइनल में हैं या बीएड फाइनल ईयर में हैं, वो सभी लोग बायोलॉजी के जो है टारगेट 24 सेकेंड बैच, जो कि एक डिटेल बैच है, और इस बैच के माध्यम से जुड़कर आप बायोलॉजी के कंप्लीट सिलेबस को अच्छे तरीके से बिना किसी एग्जाम के प्रेशर के अपनी तैयारी को पूरा करने के लिए इस बैच से जुड़ें। एक बार जब आपकी तैयारी हो जाएगी तो जब एलटी की वैकेंसी अनाउंस होगी, वैकेंसी अनाउंस होगी या फिर TGT_PGT का फर्दर वैकेंसी अनाउंस होगी, तो उसमें आपको काफी फायदा मिलेगा। तो आप में से जो लोग भी एमएससी फाइनल ईयर में हैं या बीएड फाइनल ईयर में चल रहे हैं, वो सभी लोग क्लास से जुड़ने के लिए इस नंबर पे व्हाट्सएप करें और ज्वाइन बायोलॉजी लिखकर भेजें और प्रैक्टिस सेशन के लिए इस सेशन से जुड़े। अब अगला टॉपिक है यूनियो। यूनियो से संबंधित प्रश्न है और आप प्रश्न देख करके बताएं कि इसका सही आंसर आप में से कौन देगा जो यहां पर फिल हो जाए। देखते हैं आप में से कितने लोग हैं जो बिना मेरे कुछ बोले हुए इस आंसर को सही कर सकते हैं। Organs of Bojanus is another name for the, किसके लिए ये दूसरा नाम है? आर्गन ऑफ बोजानस किसके लिए दूसरा नाम है? ऑफ लैमिलीडेंस, लैमिलीडेंस मतलब यूनियो, यूनियो के लिए, यूनियो में आर्गन ऑफ बोजानस ये किसके लिए दूसरा नाम है?
सुमन मौर्य जी प्रणाम, खुश रहिए जी। किसके लिए ये दूसरा नाम है? तो आप बताएंगे ये दूसरा नाम है केबर्स के लिए नहीं, ये दूसरा नाम है मेटानेफ्रीडिया के लिए। किसके लिए नाम है? मेटानेफ्रीडिया के लिए। नाम नेम फॉर मेटानेफ्रीडिया, ये मेटानेफ्रीडिया के लिए नाम है। मेटानेफ्रीडिया को आर्गन ऑफ बोजाइनस कहते हैं। आर्गन ऑफ बोजाइनस को केबर्स आर्गन भी कहा जाता है, केबर्स आर्गन भी कहा जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? मेटानेफ्रीडिया ऑफ लैमेलिडेंस। अब देखिए इसको दूसरा क्वेश्चन बिना पूछे आप सभी लोग इतनी तेजी से आंसर करेंगे कि ना पूछिए। दूसरा क्वेश्चन देखिए, आप लोग बिना रुके बिना थके आंसर करेंगे। Organ of Bojanus in fresh water mussel is in function, किसमें फंक्शन करता है? सभी लोगों का आंसर आ गया एक्सक्रीटरी, एक्सक्रीटरी इन फंक्शन। देखा बिना कुछ रुके आप सभी का आंसर आ गया एक्सक्रीटरी इन फंक्शन। बहुत अच्छे। Next question, question number MCQs पर आइए। Unio belongs to, Unio belongs to which class? Unio किस क्लास को बिलोंग करता है? प्लेकोफोरा, स्कैफोपोडा, पैलिसीपोडा, गैस्ट्रोपोडा। सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। यूनियो बिलोंग्स टू, यूनियो किसको बिलोंग करता है? तो आप बताएंगे पैलिसीपोडा को बिलोंग करता है। पैलिसीपोडा का दूसरा नाम क्या है? पैलिसीपोडा का दूसरा नाम क्या है? और उम्मीद करते हैं कि पैलिसीपोडा का दूसरा नाम आप सभी लोग जानते हैं जी। किसी के पास से जवाब आ, आया भी। पैलिसीपोडा को और किस नाम से जानते हैं? पैलिसीपोडा को देखिए अनुरोध जायसवाल जी ने बताया कि इसे बाइवेल्विया के नाम से जानते हैं। निकिता गुप्ता जी ने बताया इसे लैमिली ब्रांकिएटा भी कहते हैं। बहुत अच्छी, इसे लैमिली ब्रांकिएटा भी कहते हैं, इसे बाइवॉल्विया भी कहते हैं, इसे लैमिली ब्रैंकिएटा भी कहते हैं। लैमिली ब्रैंकिएटा याद रखिएगा, ये एग्जाम में खास करके पीजीटी में पूछा गया है, पीजीटी में। लैमिली ब्रैंकिएटा, बाइवॉल्विया, पैलिसीपोडा, तीनों पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है और ये क्लास है काफी इंपॉर्टेंट है। Keber's organ is the excretory organ of, Keber organ excretory organ होता है, आप बताएंगे यूनियो का। आर्गन ऑफ बोजाइनस होता है दोनों का, लेकिन केबर्स आर्गन जो होता है वो यूनियो का होता है। याद करके रखना है, नेवर बी फॉरगेटेड, कभी भी भूलना नहीं है, कभी भी भूलना नहीं है कि ये किसका है। तो आप बताएंगे सर ये है आपका मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट यूनियो का। नेक्स्ट क्वेश्चन है लार्वा ऑफ यूनियो is, Unio का लार्वा होता है ट्रोकोफोर, ग्लोचिडियम, वेलिगर प्लानुला। सभी का आंसर आ रहा होगा Glochidium is the larva of Unio. Unio का लार्वा क्या कहलाता है? यूनियो का लार्वा ग्लोचीडियम के नाम से जाना जाता है। आशा करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा कि इसे ग्लोचीडियम लार्वा के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? ग्लोचीडियम लार्वा के नाम से जानते हैं। The outer layer of shell of Unio contains, outer layer किसकी बनी होती है? तो याद है ना, आउटर लेयर प्री ऑस्ट्राकम के नाम से जानती, जानी जाती है, प्री ऑस्ट्राकम, और ये कॉन्चियोलिन की बनी होती है। आउटर लेयर प्री ऑस्ट्राकम के नाम से जानी जाती है और किसकी बनी होती है? कॉन्चियोलिन की बनी होती है। और आशा करते हैं कि प्री ऑस्ट्राकम, ऑस्ट्राकम, नेक्रे लेयर, तीनों लेयर के बारे में आप सभी लोगों को बेहतरीन तरीके से पता है। The mus-, the mus-, the muscles which responsible to open, काफी अच्छा क्वेश्चन है। The muscles which responsible to open and close valve in Unio. Unio के वाल्व को क्लोज करने के लिए और ओपन करने के लिए जो मसल्स महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है उसे कहा जाता है एडक्टर मसल्स। क्या कहा जाता है? एडक्टर मसल्स कहा जाता है। ऑप्शन ढूंढिए, ऑप्शन में मिला this is called adductor muscles. ये एडक्टर्स मस-, एडक्टर मसल्स होती हैं जो यूनियो को क्या करती हैं, इनके वॉल्व को ओपन करने में, क्लोज करने में मदद करती हैं। This is called adductor muscles. इन्हें हम लोग एडक्टर मसल्स के नाम से जानते हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, gills in Unio are, Unio का गिल्स होता है जी a part of visceral mass, derivatives of mantle, या मिल गया, ये डेरिवेटिव्स ऑफ मेंटल होता है। यूनियो का जो गिल्स होता है ये डेरिवेटिव्स ऑफ मेंटल होता है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डेरिवेटिव ऑफ मेंटल्स। ये डेरिवेटिव्स होता है किसका? मेंटल का। मेंटल का ये डेरिवेटिव्स के नाम से जाना जाता है। Typhlosole present in Unio in, Unio में टिफ्लोसोल कहां प्रेजेंट होता है? यूनियो में टिफ्लोसोल कहां प्रेजेंट होता है? आशा करते हैं कि सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा कि यूनियो में टिफ्लोसोल प्रेजेंट होता है। कहां प्रेजेंट होता है दोस्तों? यूनियो में टिफ्लोसोल कहां प्रेजेंट होता है? जी बताने की कोशिश करिएगा। उम्मीद करते हैं लगभग आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा कि यूनियो में टिफ्लोसोल प्रेजेंट होता है। कहां प्रेजेंट होता है? तो सभी का जवाब आ रहा है कि ये प्रेजेंट होता है रेक्टम में। कहां प्रेजेंट होता है? रेक्टम में। टिफ्लोसोल प्रेजेंट होता है रेक्टम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 8, heart beat of Unio per minute.
हार्ट बीट यूनियो की पर मिनट कितनी होती है? सभी का जवाब आ रहा है 40 टू 80। यूनियो की हार्ट बीट 40 टू 80 होती है पर मिनट, याद रखना है। पर मिनट इनकी हार्ट बीट जो होती है वो कितनी होती है, तो आप बताएंगे पर मिनट 40 टू 80 होती है। और आप में से जो लोग क्लास में नए जुड़े हैं और किसी कारण बस अभी तक अपनी अटेंडेंस नहीं लगा पाए हैं, वो सभी लोग अपनी अटेंडेंस लगाएं और याद रखें 40 टू 80। जो लोग इंटेस्टाइन वाले हैं सच में वो कूटे जाएंगे। टिफ्लोसोल जो होता है वो रेक्टम में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? रेक्टम में पाया जाता है जी। एक कॉन्सेप्ट है, एक चैप्टर है न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। एक चैप्टर है न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन जी, neural control and coordination, neural control and coordination, neural control and coordination में जो है एक बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है neural control and coordination, coordination. जब आप इसमें पढ़ते हैं तो आप इसमें एक बेहतरीन सा कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं, किसके बारे में? एक आप कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं न्यूरॉन के बारे में, न्यूरॉन्स के बारे में। एक आप कॉन्सेप्ट, बेहतरीन सा कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं न्यूरॉन के बारे में। और जब यहीं पर आप न्यूरॉन के बारे में पढ़ते हैं तो न्यूरॉन के बारे में बहुत सारी चीजें आप जानते हैं। आप शुरू करते हैं मामला डेंड्राइट से, और डेंड्राइट से साइटॉन में जाते हैं, साइटॉन से एक्सॉन में जाते हैं, एक्सॉन से टर्मिनल, टर्मिनल एंड पर जाते हैं, और पूरे सिस्टम को, पूरे कॉन्सेप्ट को बेहतरीन तरीके से समझते हैं। और समझने के बाद आपके अंदर एक डेवलपमेंट आता है कि न्यूरॉन्स अलग-अलग टाइप के होते हैं। एक होता है यूनिपोलर न्यूरॉन, यूनिपोलर, एक होता है बाईपोलर न्यूरॉन, एक होता है स्यूडोपोलर न्यूरॉन, एक होता है मल्टीपोलर न्यूरॉन। ये आप न्यूरॉन के बारे में पढ़ते हैं। आपके एग्जाम में खूब क्वेश्चन पूछा जाता है जी, आपके एग्जाम में खूब क्वेश्चन यहां से पूछा जाता है। साथ में इसके बाद आपके सामने एक कॉन्सेप्ट आता है transmission, transmission of impulse, transmission of impulse. और जब ट्रांसमिशन ऑफ इंपल्स आता है तो आपके सामने खूब ये वाला डायग्राम बन के आता है और आप हमेशा कंफ्यूज होते रहते हैं। खूब ये वाला डायग्राम बन के आता है और आपको समझ नहीं आता ये वाला डायग्राम आपसे कह क्या रहा है जी। माइनस प्लस चार्ज दिखा रहता है और फिर आप थोड़ी देर में देखते हैं तो ये चार्ज आपको उल्टा भी दिखाई देता है। माइनस चार्ज यहां हो जाता है, प्लस चार्ज यहां हो जाता है। आप हमेशा कंफ्यूज रहते हैं कि क्या सिचुएशन कब बन रही है, और इस करने फिर एक बार पढ़ते हैं तो फिर आपको एक बार प्लस चार्ज यहाँ दिखता है, फिर माइनस चार्ज यहाँ दिखता है। ये जो आपको दिखाई देता है, कौन सी अवस्था दिखाई देती है? ये आपको अवस्था दिखाई देती है, तीन अवस्था दिखाई देती है, एक रेस्टिंग अवस्था दिखाई देती है, एक डिपोलराइज्ड, एक रिपोलराइज्ड अवस्था दिखाई देती है। साथ में जब आप और आगे बढ़ते हैं तो आपको यहीं पर दिखाई देता है कि जो है साइनेप्टिक क्लेफ्ट। ये इतना अच्छा कॉन्सेप्चुअल टॉपिक है, हमने सोचा है कि आफ्टर ईद, ईद के बाद, अभी रमजान में तो नहीं, रमजान में बस जितनी क्लास हो जा रही है अच्छी बात है, आफ्टर ईद तीन से चार घंटे आपको इंगेज करेंगे, तीन से चार घंटे आपको इंगेज करेंगे, और इन तीन चार घंटे में बिना रुके बिना थके शाम को छह बजे आपको शुरू करेंगे। ईद का गिफ्ट होगा ये आपके लिए एक chapter, Eid gift. Eid gift में एक चैप्टर आपको देंगे, सिक्स टू टेन, छह से दस बजे तक का माहौल बनेगा और पूरे चैप्टर को वाइंड अप करेंगे। तो सिवैयों की जगह पर इस बार आप लोग को न्यूरल कोऑर्डिनेशन दिया जाएगा और न्यूरल कोऑर्डिनेशन के लिए आप सभी लोग तैयार रहेंगे ईद के जस्ट बाद। जी नहीं, मुझे कोई कपड़े ना भेजे, ऐसा ना करे, ठीक है। ईद के बाद कोई मिठाई ना भेजे, कोई कपड़े ना भेजे, नहीं चलेगा, कोई बात नहीं। लेकिन अगर आप भी चाहते हैं कि आमिर सर को भी ईद का कोई गिफ्ट दे दे तो आप हमें गिफ्ट दे सकते हैं, लेकिन कौन सा? आप हमें ये गिफ्ट दीजिए ना, आप मुझे चैलेंज दे दीजिए कि कुछ भी हो जाए, अगर हम में जान है, अगर हम में जान है, मतलब अगर आप जिंदा हैं, कहते हैं अगर आप जिंदा हैं, जिंदा हैं, जिंदा होने का सबूत बस इतना दीजिए, श्योर टेस्ट सीरीज, एक sure test series daily solve करिए। सात दिन होते हैं, आप हमसे एक दिन छुट्टी ले लीजिए, एक हफ्ते में छह टेस्ट सीरीज सॉल्व करिए, एक महीने में 23 सॉल्व करिए, 24 नहीं 23। क्या आप ये वाला गिफ्ट दे सकते हैं कि एक श्योर टेस्ट सीरीज सॉल्व करें रोज? सॉल्व करते रहिए, आपको पता नहीं है कि आपको आपका सिलेक्शन ऐसे होगा कि आपको कुछ पता ही नहीं चलेगा। बस आप इतना करते रहिए। अरे विनय मैनी जी, तीन तीन मत करिए, नहीं पचास में नंबर वन रैंक आप ही की आ जाएगी। हमें तो डर है कि आप में से कुछ लोग चुपके चुपके इतना मेहनत कर रहे हैं कि रैंक होल्ड कर सकते हैं। करते रहिए, बस एक श्योर टेस्ट सीरीज रोज सॉल्व करते रहिए। जब कहते नहीं है, जब आप खूब मेहनत कर चुके होते हैं, कामयाब कौन होता है? कामयाब वही होता है जो खूब मेहनत कर चुका होता है और अपनी मेहनत में कमी नहीं आने देता।
अपनी मेहनत में कमी नहीं आने देता। और जब मेहनत में इंसान कमी नहीं आने देगा, माना कि सिचुएशन हर निगेटिव परिस्थिति के बाद, मतलब आप कह सकते हैं हर निगेटिविटी के बाद पॉजिटिविटी जरूर आती है। और जब हर निगेटिविटी के बाद पॉजिटिविटी आती है तो आप समझिए कि ये जो आपका सीजन चल रहा है, जो आपका समय चल रहा है, मार्च तो गया, कोई बात नहीं, मार्च गया, अब अप्रैल शुरू होगा, फिर मई शुरू, फिर जून शुरू होगा। आपके दिल में कहीं ना कहीं कसक है कि जुलाई में एग्जाम होगा, ये आप सब लोग मान रहे हैं, और आपके पास सिर्फ अप्रैल, मई और जून बचा है, और ये तीनों महीने आप लगा दीजिए अपने रिवीजन में और श्योर टेस्ट सीरीज में। मान के चलिए जुलाई में एग्जाम होगा। हम तो चाहते हैं कि ये आपको अनाउंसमेंट हो जाता कि आपका एग्जाम 14 जुलाई को होगा, तब देखते आप में एक अलग जज्बात, एक अलग एनर्जी और एक अलग कॉन्सेप्टुअल कॉन्सेप्ट होता आपके पढ़ने का, और मतलब जो है तैयारी करने का एक अलग सा जोश आपके अंदर आता। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तब भी आपको क्या करना है, आपको कोशिश करना है जी। तो वादा, और अगर इस वादे पर आप लोग खरे उतरेंगे तो हम 3 से 4 घंटे क्लास लेंगे और 3-4 घंटे क्लास लेकर के आपको पूरा केमिकल कोऑर्डिनेशन समझाएंगे। Heart beat of Unio per minute कितना होता है? 40 से 80 होता है। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का done. Organ of Bojanus are derivatives of, organ of Bojanus किसका डेरिवेटिव्स होता है? बच्चा बच्चा जानता है, ये एक्सक्रीटरी ऑर्गन किडनी जिसे मेटानेफ्रीडिया कहते हैं उसी का डेरिवेटिव्स होता है। किसका डेरिवेटिव्स होता है? ये इसी का डेरिवेटिव्स होता है। किसका डेरिवेटिव्स होता है जी? तो आप बताएंगे ये किडनी का डेरिवेटिव्स होता है। उम्मीद करते हैं सभी लोगों को यहां तक की बातें क्लियर। स्टेटोलिथ नाम सुना है? हाँ सुना है। Statolith is a part of, statolith किसका पार्ट होता है? अगर आपसे पूछा जाए कि स्टेटोलिथ किसका पार्ट होता है, statolith is a part of, ये किसका पार्ट होता है? तो आप बताएंगे स्टेटोसिस्ट का होता है, आर्गन ऑफ बोजाइनस का होता है, लीवर का होता है, इंटेस्टाइन का होता है। तो आप सभी का आंसर आएगा this is the part of statocyst. ये स्टेटोसिस्ट का पार्ट होता है। इस तरीके से हम सभी लोगों ने कवर किया किसके बारे में, हम सभी लोगों ने कवर किया रिक्सिया से क्वेश्चन, पाइला से क्वेश्चन, और हमने यूनियो से प्रश्न को कंप्लीट किया। आप में से जो लोग पूरी बायोलॉजी को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं वो सभी लोग हमारे बैच से जुड़ने के लिए इस नंबर पे व्हाट्सएप करें, ज्वाइन बायोलॉजी लिखकर भेजें। और जो लोग श्योर टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहते हैं वो सभी लोग इस नंबर पे व्हाट्सएप करें, ज्वाइन बायो टेस्ट सीरीज लिखकर भेजें। आज के लिए इतना, मिलते हैं आपसे।
कल संडे है, कल कोई क्लास नहीं होगी, टोटली आपकी छुट्टी होगी। ईद के बाद से फिर संडे को क्लासेस होना शुरू होंगी, लेकिन कल कोई क्लास नहीं है। आप लोग बेहतरीन तरीके से अपना रिवीजन का कार्य करते रहें। आज के लिए इतना, मिलते हैं आपसे मंडे को। Thank you to all of you, good night, शुभ रात्रि, जय हिंद।